आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की इस वीडियो में कुछ ऐसी टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिस समय महिलाओं की जब Normal delivery की बारी आती है और महिलाओं की Normal delivery पॉसिबल भी हो पाती है, लेकिन कुछ कारणों की वजह से जो महिलाएं होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा थक जाती हैं और सही टाइम पे पुश नहीं कर पाती हैं। तो ऐसे कौन-कौन से टिप हैं जो कि आप अपनी delivery के टाइम पे अपना सकते हैं जिससे कि आप कम थकिएगा और बच्चे को भी पुश आउट करने में, उसको निकालने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होगा कि आपकी जो एनर्जी है, आपकी जो स्टेमिना है वो बरकरार रहे। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज़ शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे channel twins my world care पे बहुत बहुत स्वागत है। तो ये जो थकावट होती है उसका इतना ज़्यादा रोल क्यों होता है? क्योंकि अगर सही टाइम पे माँ थक जाएंगी, जिस टाइम पे आपको बच्चे को बिल्कुल आउट करना है उस टाइम पे अगर वो थक जाएंगी और वो प्रेशर नहीं लगाएंगी तो बच्चा आपका नीचे की तरफ नहीं सरकेगा। लेकिन शुरुआत से अगर कुछ बातों का अगर आप ध्यान रखेंगी तो आपको स्टार्टिंग से भी एनर्जी रहेगी और जब अगर आपको बच्चे को डिलीवर करना है, जिस टाइम पे बच्चे का सर बाहर आ रहा होता है उस टाइम पे भी वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है कि माँ के अंदर स्टेमिना रहे, उनको थकावट ना हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके डाइट में कुछ चेंजेस करना है। जैसे कि नौवां महीना लगते के साथ ही आपको शुद्ध देसी घी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। हालांकि शुद्ध देसी घी आप पूरे नौ महीने कर सकते हैं, लेकिन थर्ड ट्राइमेस्टर में याद करके आपको शुद्ध देसी घी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। उससे आपकी बच्चेदानी का मुंह भी खुलता है और आपको काफ़ी ज़्यादा एनर्जी भी मिलती है। दूसरी चीज़ जो कि आपकी एनर्जी को बढ़ाती है वो होती है खजूर का सेवन। अगर आप खजूर का सेवन नौवें महीने में करते हैं तो उससे काफ़ी अच्छी एनर्जी आपको मिलती है, उससे आपका पेट भी हल्का रहता है और आपको बेबी को पुश करने के लिए बहुत ज़्यादा जो एनर्जी की ज़रूरत होती है वो आपको मिलती रहती है। अब होता क्या है कि अगर आप Normal delivery के टाइम पे जब अगर आपकी delivery का समय नज़दीक आ गया उस टाइम पे आप भरपेट भोजन ना करें, क्योंकि ये जो भरपेट भोजन करना होता है उससे आपका डाइजेशन बहुत ज़्यादा हेवी हो जाता है, स्लगिश हो जाता है, तो आपको पुश करने में भी परेशानी होती है। तो कोशिश आपको यही करनी चाहिए कि आप बिल्कुल लिक्विड डाइट लीजिए और अगर हल्के फुल्के डाइट जैसे कि खजूर ले सकते हैं, फ्रूट ले सकते हैं, फ्रूट जूसेस ले सकते हैं, उससे आपकी एनर्जी भी बनी रहेगी और साथ ही साथ आपको बच्चे को पुश करने में ताकत मिलेगी और आपको भूख भी नहीं लगेगी। क्योंकि ये जो चीज़ें हैं आपको ऐसा नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा ओवर ईट कर लेना है जिससे कि आप खुद परेशान हो जाइए, तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। और जैसे जैसे आपका टाइम आता है delivery का, उसके कुछ समय पहले से ही आपको डाइजेशन को अपने ठीक करने की ज़रूरत है, क्योंकि जितना अच्छा आपका डाइजेशन होगा उतना आपके निचले पार्ट भी एक्टिव होंगे और काफ़ी ज़्यादा चांसेस ये बनते हैं कि समय पे बच्चेदानी का मुंह भी खुल जाए। और जितनी जल्दी आपके बच्चेदानी का मुंह खुलेगा उतना ये चांसेस बनते हैं कि आपको लेबर कम भी महसूस होगा, जो लेबर का पेन होता है वो कम महसूस होगा और आपको बच्चा जल्दी जल्दी नीचे सरक जाएगा।
फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा कॉमनली देखी जाती है, महिलाएं एक गलती करती हैं कि जब उनको दर्द स्टार्ट हो जाता है तो आसपास के जो लोग होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं, वो भी घबरा जाती हैं कि हाय दैया अब तो क्या, बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द हो रहा है। और इस दर्द के डर की वजह से बहुत सारे सी सेक्शंस ऑपरेशन हो रहे हैं, आपको पता है। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। कोई ऐसे फैमिली मेम्बर को चुनिए जो कि आपके हौसले को बढ़ा दें। अब ऐसा नहीं कि वो खुद ही एकदम बेहोश हो रहे हैं, रो रहे हैं, गिर रहे हैं, पड़ रहे हैं, वैसे इंसान को ले जाने की हॉस्पिटल में आवश्यकता नहीं है। आपको संभलने की ज़रूरत है, आपको थोड़ा अपने आप को कंपोज करने की ज़रूरत है कि आप ये delivery का जो समय है वो बिल्कुल नाजुक समय है, इस टाइम पे आपको स्ट्रांग होने की ज़रूरत है। अब आप ही घबरा जाएंगे, आपके फैमिली वाले घबरा जाएंगे तो आपको और हिम्मत नहीं मिलेगी, बल्कि ऐसे पर्सन जिनको ये पता हो कि normal delivery एक normal प्रक्रिया है जिसको आपको इस दर्द से गुजरना है। और ये ऐसा दर्द है जो कि आपको फील होता है, जो कि बिल्कुल नेचुरल है, क्योंकि अगर ये दर्द महसूस नहीं होगा तो आपका बच्चा आउट नहीं होगा। तो आपके बच्चे को सही टाइम पे निकलने के लिए भी आपको ये दर्द होना ज़रूरी है। अब दर्द की इंटेंसिटी कैसे होती है? दर्द आपको हल्का होगा, फिर थोड़ा सा तेज़ होगा, फिर थोड़ा सा तेज़ होगा, फिर थोड़ा सा तेज़ होगा, ऐसे ऐसे करके आपकी इंटेंसिटी जो दर्द की होती है वो बढ़ी हुई सी आपको लगेगी। अब ऐसा नहीं है कि जो दर्द है आपको कंटिन्यूअस फील हो रहा है, जैसे कि आपको कोई परेशानी पहले होती थी तो मान मान लीजिए कि आपको दर्द महसूस हुआ, लेकिन ऐसा delivery के टाइम पे नहीं होता है। आपके कॉन्ट्रैक्शंस के ऊपर ये चीज़ें वर्क करती हैं। अगर मान लीजिए कि आपकी जब delivery होने वाली होती है तो पहले आपको कॉन्ट्रैक्शन आएंगे, जो संकुचन होता है वो पहले उसकी दर्द की इंटेंसिटी कम होगी, फिर ये संकुचन थोड़ा सा ज़्यादा होगा। मे बी शायद जो आधे घंटे एक घंटे पे एक बार हो रहा था वो धीरे धीरे करके आधे घंटे पे होने लगे, पंद्रह मिनट पे होने लगे, पाँच पाँच मिनट पे होने लगे, तो उसकी जो टाइम की जो ड्यूरेशन है वो भी कम होगी और आपकी इंटेंसिटी भी बढ़ती हुई से लगेगी। अब ऐसे केस में आपको क्या करना है, जो कि सिक्स्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कि जब अगर आपकी इंटेंसिटी आपको लगे कि ये बढ़ने वाली है, उस टाइम पे आपको जिस तरह से indian टॉयलेट में बाथरूम करते हैं, पॉटी स्टूल पास करते हैं, उसी तरह से आपको बैठना है और अपना जोर आपको नीचे की तरफ लगाना है। अब इससे क्या होगा कि बच्चेदानी का जो मुंह है वो जल्दी खुलने की संभावना होगी और ये जो लेबर का जो टाइम है वो बहुत आसानी से आपका निकल जाएगा। अब मान लीजिए कि लेबर अगर आप लेटे रहिएगा, आप बिल्कुल एकदम बीमार के जैसा पड़े रहिएगा, तो ये लेबर आपका लंबा खींचेगा और जितनी ज़्यादा आप लेबर सहिएगा, जितना ज़्यादा पेन सहिएगा, उतना आपको तकलीफ होगी और at the time of delivery आप काफ़ी ज़्यादा एक्सॉस्ट हो जाएगा, थक जाएगा और उस टाइम पे आपको पुश करने की हिम्मत नहीं होगी। तो जैसे जैसे आपके कॉन्ट्रैक्शंस आएंगे वैसे वैसे आपको इस पोजीशन में, उकड़ू पोजीशन में बैठ के आपको नीचे की तरफ प्रेशर लगाना है और कभी भी लेटने की गलती आपको नहीं करनी है। सेवेंथ इंपॉर्टेंट पॉइंट कि आपको कभी भी लेटने की गलती नहीं करनी है, सोने की गलती नहीं करनी है और अपने आप को जितना हो सके फ्लेक्सिबल बनाइए, वहीं पर आप मूव करना शुरू कर दीजिए।
कॉरिडोर में कर सकते हैं, हॉस्पिटल के बेड के पास कर सकते हैं, जहाँ तक हो सके आपको मैक्सिमम टाइम खड़े रहना चाहिए। जितना आप खड़े रहिएगा, ग्रेविटी की भी वजह से बच्चा नीचे जल्दी सरकता है और आपको काफ़ी कम लेबर पेन में ही delivery हो सकती है। आप जैसे बहुत सारे लोग बोलेंगे कि नहीं नहीं तुम थक जाओगी, नहीं आप थकिएगा। जहां आपको महसूस होता है कि आपकी एनर्जी नहीं लग रही है, आप कुछ टाइम थोड़ी देर के लिए बैठ जाइए, थोड़ी देर के लिए फिर से खड़े होकर चलने लगिए, थोड़ी देर के लिए बस खड़े रहिए। कभी भी आप अपने पोजीशन को लगातार चेंज करिए, चेंज करने से भी बच्चा एडजस्ट होगा, बर्थ कैनाल के गर्डल में आराम से वो एडजस्ट होगा और जितना आराम से आपका निचला पोर्शन ओपन होगा उतना जल्दी से जल्दी आपके बच्चे की delivery हो जाएगी। तो ये जो सारे टिप्स मैंने आपको बताए हैं, यकीन मानिए दोस्तों ये बहुत ही रामबाण उपाय है। और last but not the least, एक जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको गुनगुना पानी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। चाहे आपकी delivery गर्मी में भी क्यों नहीं हो रही हो या सर्दियों में क्यों नहीं हो रही हो, आपको ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ठंडा पानी भारी होता है, वो आपको बहुत ज़्यादा, देखिए वो पीने में अच्छा लगेगा ठंडा पानी, लेकिन आपके शरीर के लिए सबसे ज़्यादा बेहतर होता है कि आप गर्म पानी का इस्तेमाल करें। और अगर गर्म पानी में अजवाइन है, अदरक है, तो उससे ज़्यादा बेहतर और कुछ नहीं है। आपको delivery के टाइम पे थर्मस में ये बॉटल में बना के ये गर्म पानी आपको ले जाना चाहिए और सिप सिप करके आपको पीना चाहिए। चाहे आप टहल भी रहे हो तो हल्का हल्का सिप सिप करके पानी पीते रहिए ताकि आपकी एनर्जी भी बनी रहे। और उस टाइम पे जब अगर आपको delivery का सही समय है, एक्टिव लेबर में जब आप हैं, तो आपका बच्चा आउट करने के समय आपको बिल्कुल भी थकान ना हो और एक झटके में आपकी बेबी की delivery हो जाए। और यकीन मानिए दोस्तों, अगर बच्चे की delivery जैसे ही होती है, बच्चे का सर निकल जाता है, आप विश्वास नहीं करिएगा, आप जितने दर्द से गुजर रहे थे एक झटके में आपका सारा का सारा पेन खत्म हो जाता है। तो इसलिए आप normal delivery को सपोर्ट करिए। normal delivery से बेहतर delivery का और कोई प्रोसेस हो ही नहीं सकता है। लेकिन अगर किसी तरह की कॉम्प्लिकेशन है, डॉक्टर आपको बार बार बोल रहे हैं, समझा रहे हैं, कुछ कॉम्प्लिकेशन है जो कि माँ और बच्चे के लिए खतरनाक है, तो आपको सी सेक्शन की तरफ भी जाना चाहिए। लेकिन अपनी बॉडी को इतना फ्लेक्सिबल बनाइए, अपने दिल को इतना मजबूत करिए कि आपकी अच्छी तरह से normal delivery हो सके। Normal delivery कोई ऐसा हवा ना बनाइए, डर ना क्रिएट करे और डर के वजह से सी सेक्शन ना कर दें। सी सेक्शन एकदम अंतिम समय होना चाहिए जिस टाइम पे कुछ खतरा है, माँ को खतरा हो सकता है या बच्चे को खतरा हो सकता है, उस टाइम पे आपको सी सेक्शन ऑप्ट करना चाहिए। लेकिन normal केसेस में आप normal delivery से बिल्कुल ना घबराएं, ये भगवान की देन है और बिल्कुल अच्छी तरह से सुखद आपकी delivery हो जाएगी। ईश्वर की कामना करते रहिए, कुछ अच्छा मंत्र पढ़ लीजिए, चाहे हनुमान चालीसा पढ़ लीजिए या किसी भी धर्म से अगर आप बिलोंग करते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जो भी भगवान को आप मानते हैं, तो एक बार उनकी स्तुति करने में या फिर उनको एज अ आ, क्या कह सकते हैं, बस आप ऐसा समझिए कि वही है जो आपको एनर्जी दे रहे हैं, इस बड़े काम के लिए उन्होंने चुना है। तो एक बार थैंकफुल हो जाइए और अपने इस प्रोसेस को बहुत ही आराम से निकलने दीजिए और बस एक विश्वास ज़रूर बना के चलिए कि आपके घर में जो भी बच्चा होगा, चाहे वो लड़का हो या लड़की, वो बहुत हेल्दी होगा। ये विश्वास आपको घर से ही बना के जानी है और आप देखिएगा, यकीन मानिए दोस्तों, आपका सारा काम बनेगा। हॉस्पिटल में भी आपको ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी और मेरी बस दुआ है कि आप सबकी डिलीवरी अच्छे से हो जाए। इसी दुआ के साथ आज की इस वीडियो को एंड करती हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें और मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching twins my world care.